राइसेन के गैरत अगंज थाना क्षेतर के घड़ी बस स्टैंड पर एक दर्दनाक हाथसा हुआ तेज रफतार ट्रक ने बाइक सवार दो लोगों को रौंद दिया घटना के बाद स्थानीय लोगों में अफरा तफरी मच गई घायलों को ततकाल गैरत अगंज अस्पताल लाया गया जहां उनकी गंभीर हालत को देखते हुए उन्हें राइसेन रेफर कर दिया गया घटना की सूचना मिलते ही गैरत अगंज पुलिस मौके पर पहुंची ठाना प्रभारी ने बताया की मामला दर्ज कर लिया है और जांच जारी है ट्रक का ड्राइवर घटना स्थल से फरार हो गया है जिसकी तलाश जारी है इस घटना ने इस्थानिये लोगों को एक बार फिर से सडक सुरक्षा के मुद्दे पर सोचने पर मजबूर कर दिया है